सो गाइस, स्वागत है आपके हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, हम बात करेंगे आज पाकिस्तान की जो सुपर लीग होने वाली है उसके आज के मैच के बारे में, जो इस्लामाबाद वर्सेस लाहौर के बीच में होने वाली है। तो लाहौर में क्या चेंजेस होंगे, इस्लामाबाद में क्या क्या चेंजेस होंगे, सारा डिस्कशन हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं इस्लामाबाद के। तो इस्लामाबाद की ओर से एलेक्स हेल और पीटर सार फिलहाल उपलब्ध नहीं है, इसके जगह पर उस्मान ख्वाजा और कॉलिन मुनरो खेलेंगे। नंबर तीन पे आएंगे शादाब खान, जो इस्लामाबाद के कैप्टन है और इसका रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो छः है। उसके बाद आएंगे हुसैन तालात, जो ऑलराउंडर सेक्शन में आपको मिलेंगे, इसका रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो बाईस है। उसके बाद आएंगे इफ्तिखार अहमद, ये भी ऑलराउंडर सेक्शन में आपको मिलेंगे, इनके रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो सात है। उसके बाद आएंगे आसिफ अली, आसिफ अली की रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो उन्नीस है। उसके बाद आएंगे हसन अली, हसन अली की रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो सेवन है। उसके बाद आएंगे मोहम्मद वसीम, मोहम्मद वसीम की बात करें तो एक रन बनाए हैं। उसके बाद आएंगे फवाद अहमद, फवाद अहमद जीरो रन बनाए। अब बात करेंगे हम इस बॉलिंग ऑर्डर में है, हसन अली ने चार ओवर डाले थे, चौदह रन दिए थे और दो विकेट निकाले थे। मोहम्मद वसीम की बात करें तो तीन ओवर छब्बीस रन एक विकेट। फहीम अशरफ की बात करें तो दो ओवर चौदह रन जीरो विकेट। फवाद अहमद की बात करें तो चार ओवर चालीस रन एक विकेट। शादाब खान चार ओवर तेईस रन जीरो विकेट। इख्तियार अहमद एक बॉल पाँच रन जीरो विकेट। अब हम बात करेंगे लाहौर की प्लेइंग इलेवन क्या हो सकती है और इसमें क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं। तो दोस्तों, लाहौर की तरफ से फखर जमान और सोहेल अख्तर है जो ओपन करेंगे। इसका, इनका रिसेंट के परफॉर्मेंस की बात करें तो नौ और सात हैं। इनके जगह जे डेनली शायद उपलब्ध नहीं है, इनकी जगह पे आप टी डेविड को देख सकते हैं। टी डेविड एक अच्छे खिलाड़ी हैं। इसके बाद आएंगे मोहम्मद हफीज, मोहम्मद हफीज आपको ऑलराउंडर सेक्शन में मिलेंगे और इसका रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो साठ रन है। अब बात करेंगे हम बेन डक, बेन डक विकेट सेक्शन में आपको दिखाई देंगे और इसके रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो कुछ खास नहीं है। उसके बाद आएंगे सुमित पटेल, शायद सुमित पटेल उपलब्ध नहीं है तो सु-, सुमित पटेल के स्थान पर आप जेम्स फॉकनर को देख सकते हैं या एस प्रसन्ना को। और उसके बाद आएंगे डेविड विल्स, तो डेविड विल्स भी शायद उपलब्ध नहीं है तो उसके जगह पे आपको एस प्रसन्ना ही खेलते हुए मिलेंगे। उसके बाद आएंगे शाहीन अफरीदी, शाहीन अफरीदी के रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो न तीन रन बनाए हैं। अब हम बात करेंगे इसके बॉलिंग ऑर्डर की। तो बॉलिंग ऑर्डर में आपको शाहीन अफरीदी मिल जाएंगे, ये डेथ में भी बॉलिंग करते हैं और इनका रिसेंट परफॉर्मेंस की बात करें तो दो है। यहाँ पर सुलेमान मिर्ज़ा ने दो ओवर डाले थे, यहाँ पर उनको 27 रन लुटाए हैं। सुमित पटेल शायद नहीं खेलेंगे, फिर भी इनका रिकॉर्ड अगर जा, आप जानना चाहते हैं तो तीन ओवर छब्बीस रन एक विकेट। हारिस रेप की बात करें तो तीन ओवर दो गेंद में इकतालीस रन जीरो विकेट। अहमद डैनियल की बात करेंगे तो तीन ओवर में चौबीस रन जीरो विकेट। डेविल विज शायद उपलब्ध नहीं है, इसके स्थान पर आपको जेम्स फॉकनर और एस प्रसन्ना ही देखने को मिलेंगे। अब हम बात कर लेंगे, अब यहाँ पर सब विकेट सेक्शन में आपको दो विकेट कीपर सेक्शन में देखने को मिलेंगे, एक है बेन डक और आर नज़ीर। तो यहाँ पर हम बेन डक को ही सेलेक्ट करेंगे क्योंकि ये नंबर पाँच पे बैटिंग करते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर उस्मान ख्वाजा और कॉलिन मुनरो में बेहतरीन कौन कर सकते हैं, तो यहाँ पर सी मुनरो है जो उपलब्ध है, इसलिए हम इन्हीं को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फक्कर जामन जो ओपनिंग करेंगे तो शायद ये भी बहुत अच्छा खेल सकते हैं, तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे तो यहाँ पर टी डेविड है, टी डेविड अच्छी खासी बॉलिंग भी कर लेते हैं, तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर लाहौर की तरफ से एक एस अख्तर है जो अच्छी खासी हिटिंग कर लेते हैं और ओपन करने आते हैं, तो यहाँ पर हम एस अख्तर को भी रखेंगे। अब हम आते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में। ऑलराउंडर सेक्शन में मोहम्मद हफीज़ है जो चौथे नंबर पर शायद बैटिंग करने आएंगे, इसलिए हम इसको रखेंगे। शादाब खान भी इस्लामाबाद की तरफ से नंबर चार पर आएंगे, तो अब इनका रिसेंट परफॉर्मेंस काफ़ी ख़राब है, इसलिए हम इसको नहीं रखेंगे। फवाद अहमद की बात करें तो इसका रिसेंट परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है, इसलिए हम इसको रखेंगे। यहाँ पर जेस फॉकनर को हम रखेंगे। यहाँ पर हम एक चेंज कर सकते हैं, हम यहाँ पर फक्कर जामन के स्थान पर हम यहाँ पर हुसैन तालत को प्रेफर करेंगे क्योंकि ये इस्लामाबाद से नंबर चार पर बैटिंग करने आते हैं और अच्छी खासी बॉलिंग भी कर लेते हैं। अब हम बात करेंगे बॉलिंग ऑर्डर, तो शाहीन अफरीदी है जो डेथ में बॉलिंग करेंगे, इसलिए हम इसको रखेंगे। उसके बाद हुसैन तालात है जो डेथ में बॉलिंग करेंगे, हम इसको प्रेफर करेंगे। अब यहाँ पर हमें एक बॉलर और रखना है, तो एक बॉलर में हारिस रैफ, मोहम्मद वसीम और ए डेनियल या राशिद खान। अगर राशिद खान खेलते हैं तो हम इसे प्रीफर करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा टीम का प्रीव्यू आपको इस प्रकार दिखाई देगा। अब हम कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात कर लेते हैं, तो यहाँ पर कैप्टन का प्रबल दावेदार है मोहम्मद हफीज और वाइस कैप्टन की बात करें तो जेम्स फॉकनर एक अच्छे दावेदार हो सकते हैं। तो हमारी टीम आपको इस प्रकार बन गई है।
तो वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें। और हाँ दोस्तों, आपको टीम के बारे में रिलेटेड जानकारी चाहिए तो हाँ हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़िए। हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है स्पोर्ट विद फैंटेसी। आप इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या आप अपने टेलीग्राम चैनल पर जाइए, वहाँ पर आपको सर्च करना है स्पोर्ट विद फैंटेसी और हमारे चैनल को ज्वाइन हो जाइए। यहाँ पर आपको टीम अपडेट से लेकर टीम न्यूज़ सारे अपडेट आपको वहाँ पर आपको मिलेगी। तो, तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें, ताकि जब भी हम आपके ऐसे रिलेटेड वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलता रहे। तब तक के लिए जय हिंद।